हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आपके अपने YouTube channel Study Best Education में आप सभी लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज 7 अप्रैल 2020 के Top Current Affairs के क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मोटिवेशनल थॉट्स के साथ किसी ने क्या कमाल की बात लिखी है, न संघर्ष न तकलीफ हो फिर क्या मज़ा है जीने में, तूफान भी रुक जाएगा जब लक्ष्य रहेगा सीने में। चलिए फ्रेंड्स, इस मोटिवेशनल थॉट के साथ आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन की वजह से मर गए लोगों की स्मृति में किस देश ने 4 अप्रैल 2020 को शोक दिवस मनाने की घोषणा की है? तो शोक दिवस जो कि 4 अप्रैल 2020 को चीन ने मनाने की घोषणा की है। Option C is correct answer. आप जानते ही हैं फ्रेंड्स, चाइना की वुहान प्रांत से कोविड नाइन्टीन पूरे विश्व में फैल गया और अब इसके लिए चाइना शोक मना रहा है। अगर हम चाइना की बात करें तो चीन एशिया महाद्वीप में स्थित एक विकासशील देश है। चीन की सबसे बड़ी एक नदी है जिसका नाम है यांगत्से रिवर, जिसकी टोटल लंबाई तिरसठ सौ किलोमीटर है, जो एशिया की सबसे सबसे बड़ी नदी है। अगर हम चीन की कैपिटल की बात करें तो बीजिंग है। यहाँ के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जी हैं और करेंसी क्या है, रेनमिनबी, और युआन जो है रेनमिनबी का एक पार्ट है। यहीं से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चीन और भारत के मध्य स्थित सीमा रेखा का नाम क्या है, तो मैक मोहन रेखा है। और अभी कल की वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था कि एशियाई युवा खेल 2021 की मेज़बानी भी चाइना को सौंपी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब किस राज्य सरकार ने अप्रैल 2020 में सैलरी चैलेंज को मंजूरी दी है? तो किस राज्य ने सैलरी चैलेंज, ये केरला गवर्नमेंट मतलब केरला ने सैलरी चैलेंज को मंजूरी दी है। अब बात यह आती है कि सैलरी चैलेंज है क्या, तो salary challenge friends generally COVID nineteen के कारण फाइनेंशियल सिचुएशन को देखते हुए केरला की स्टेट कैबिनेट ने ये घोषणा की है कि जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं वो अपने अपने एक महीने की salary chief minister distress relief fund में डोनेट करें। तो बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया है केरला गवर्नमेंट के द्वारा। अगर हम इम्पोर्टेंट फैक्ट्स केरल से रिलेटेड बात करें तो केरल का गठन 1 नवंबर 1956 में किया गया था। केरल की राजभाषा मलयालम है। केरल में टोटल लोकसभा की सीट की संख्या 20, राज्यसभा सीट की संख्या 9, विधानसभा सीट की संख्या 140 एवं टोटल जिलों की संख्या 14 है। प्रेजेंट टाइम में कैपिटल तिरुवनंतपुरम है और मुख्यमंत्री पिनराई विजयन जी हैं और यहाँ के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान जी हैं। अगर केरल के दो पड़ोसी राज्य की बात करें तो कर्नाटक और तमिलनाडु हैं, लेकिन जब एक केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप को भी शामिल कर लिया जाता है तो टोटल तीन हो जाते हैं, तीन, तीन पड़ोसी हो जाते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि केरला में स्थित है साइलेंट वैली, साइंत घाटी जिसे कहते हैं, ये बहुत ही फेमस घाटी है जो कि केरला में ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। होप नॉट हंगर पहल की शुरुआत किसने की है? तो होप not singer पहल की शुरुआत स्विगी के द्वारा शुरू की गई है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब बात करें कि स्विगी के द्वारा इस पहल की शुरुआत क्यों की गई है, क्योंकि ये जो है स्विगी, ये India largest food delivery platform है, आप सब लोग जानते हैं। और इसने यानी स्विगी ने कमर्शियल किचन्स, एनजीओज और स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर दैनिक मजदूरों और मानसिक पीड़ित मजदूरों को 21 दिनों के लॉकडाउन के दौरान खाना उपलब्ध कराने की बात की है। और अभी हाल ही में दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए मुहिम, यानी आवश्यक लोगों को खाना खिलाने की जो अरविंद केजरीवाल जी की मुहिम है, उसमें भी सपोर्ट स्विगी ने की है। तो बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस मंत्रालय ने लाइफ लाइन उड़ान पहल की शुरुआत की है? तो लाइफ लाइन पहल की शुरुआत किसने की है? ये नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने शुरुआत की है। Option B is correct answer. Friends, इस योजना के तहत आवश्यक दवाओं की पूर्ति के लिए उड़ान का संचालन किया जा रहा है, इसीलिए उड्डयन मंत्रालय ने इस योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोन पे ने कोरोना केयर पॉलिसी शुरू करने के लिए किस बीमा कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो फोन पे ने बजाज आलियांज, जो कि एक बीमा कंपनी है, इसके साथ कोरोना केयर पॉलिसी शुरू करने के लिए साझेदारी की है। Option B correct answer. Friends, Flipkart के स्वामित्व वाले डिजिटल भुगतान फोनपे ने बजाज आलियंज जनरल इंश्योरेंस के साथ मिलकर कोरोना वायरस से अस्पताल में भर्ती के लिए कोरोना केयर नामक बीमा पॉलिसी की शुरुआत की है। इस पॉलिसी में क्या है, है क्या? जनरली 55 वर्ष से कम आयु वाले लोगों के लिए बीमा पॉलिसी का मूल्य पचास हज़ार रुपये बीमा कवर के साथ में एक सौ छप्पन रुपये है। और कोविड नाइन्टीन उपचार की पेशकश करने वाले किसी भी हॉस्पिटल में जाकर इसका लाभ उठाया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में राष्ट्रीय समुद्री दिवस, क्या फ्रेंड्स, राष्ट्रीय समुद्री दिवस यानी नेशनल मैरीटाइम डे कब सेलिब्रेट किया गया? तो अभी हाल ही में 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया। अब बात यह आती है कि इस दिवस को क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि इस दिवस को मनाने का मेन ऑब्जेक्ट लोगों को भारतीय जहाजरानी उद्योग की गतिविधियों और देश की अर्थव्यवस्था में इसकी भूमिका में अवगत कराना है, इसलिए समुद्री दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। अब बात यह आती है कि समुद्री दिवस 2020 की थीम क्या रही है? तो 2020 की थीम रही है हिंद महासागर अवसरों का महासागर। ये राष्ट्रीय समुद्री दिवस की थीम रही है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट डे को भी डिस्कस करते हैं। अभी हाल ही में 1 अप्रैल को उत्कल या ओडिशा दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया। 2 अप्रैल को विश्व आत्म केंद्रित जागरूकता दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया और 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया और 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में तो मनाया ही गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किसने M H R D A I C T E COVID nineteen student helpline portal launch किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये ए आई सी टी ई के द्वारा M H R D A I C T COVID nineteen student helpline portal को लॉन्च किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें इस पोर्टल का मेन उद्देश्य क्या है, तो इस पोर्टल का मेन उद्देश्य है ऐसे विद्यार्थियों को सहायता एवं सहयोग प्रदान करना जिन्हें लॉकडाउन के दौरान या समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है। अब बात यह आती है कि ए आई सी टी ई की फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है All India Council for Technical Education, यानी कि अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद हिंदी में बात करें। इसकी स्थापना नवंबर 1945 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष अनिल सहस्त्र बुद्धे जी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस देश के क्रिकेटर डेनियल फ्लिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? तो डेनियल फ्लिन जो कि न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं और इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर बात करें हम, अब देखिए एक टर्म आता है आईसीसी। अब आईसीसी क्या है? जनरली आईसीसी विश्व में क्रिकेट मैच रेगुलेट किया जाता है उसी के द्वारा, आईसीसी के द्वारा। इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, यानी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। यही विश्व में जहाँ भी कोई भी क्रिकेट मैच होता है तो इसी के द्वारा रेगुलेट किया जाता है। और आईसीसी की स्थापना 15 जून 1999 में की गई थी। और इसके मुख्यालय की बात करें तो कहाँ है? यूएई, यूएई यानी दुबई, यूनाइटेड यूनाइटेड अरब अमीरात के दुबई में है। प्रेजेंट टाइम में इसके सीईओ मनु साहनी जी हैं, अध्यक्ष शशांक मनोहर जी हैं। अब बात आई है न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड की कैपिटल वेलिंगटन है, करेंसी न्यूजीलैंडियन डॉलर है एवं यहाँ के प्रेजेंट टाइम में पीएम जेसिंडा आर्ड्रेन जी हैं। कौन? जेसिंडा आर्ड्रेन। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस राज्य की पुलिस ने अप्रैल 2020 में नेकी की चारपाई अभियान का शुरू किया है, मतलब नेकी की चारपाई अभियान की शुरुआत की है? तो उत्तराखंड पुलिस के द्वारा ऐसा कदम उठाया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात यह आती है कि नेकी की चारपाई है क्या? जनरली फ्रेंड्स क्या हुआ, नेकी की चारपाई की बात करें तो इसमें उत्तराखंड सॉरी फ्रेंड्स, मतलब ऐसे लोग जो सहायता मांगने में शर्मिंदगी महसूस करते हैं, यानी जैसे बहुत सारे लोग होते हैं ना कि स्वाभिमान पर जीते हैं, चाहे भूखों मर जाएं लेकिन स्वाभिमान पर जीते हैं, तो उनके लिए जो उत्तराखंड पुलिस ने बहुत ही अच्छा कदम उठाया है। इसमें क्या किया गया है कि एक चारपाई होती है और इस चारपाई पर कच्चा अनाज पैकेट बनाकर रख दिया गया है और लोगों से कह दिया गया है कि ऐसे लोग जो शर्म करते हों वो एक एक पैकेट मतलब यहाँ से लेकर जा सकते हैं, चारपाई से अपने आप उठा लेकर जा सकते हैं। पैकेट में पाँच किलो आटा, पाँच किलो चावल, चीनी, तेल समेत कई ज़रूरी सामान रख दिए गए हैं। बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया है। अब बात करते हैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का गठन यानी फ्रेंड्स 9 नवंबर सन 2000 को किया गया था और उत्तर प्रदेश का पहले ये हिस्सा था और इसी को डिवाइड करके उत्तराखंड को सत्ताईसवें राज्य के रूप में बनाया गया। उत्तराखंड के पड़ोसी राज्य की बात करें तो हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश हैं। राजधानी देहरादून है। राज्यपाल बेबी रानी मौर्य जी हैं। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी हैं। लेकिन उत्तराखंड के जितने भी मतलब फेमस राष्ट्रीय उद्यान हैं, एग्जाम में कहीं ना कहीं देखने को मिल ही जाते हैं, तो इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। जिम कारगिल राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान और गोविंद राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के प्रसिद्ध नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय उद्यान हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में आईएएस और आईपीएस अधिकारियों के संघों ने कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में सरकार के प्रयासों का समर्थन करने के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो किस पहल की शुरुआत की है? Karuna. Option C correct answer हो जाए, करुणा पहल की शुरुआत की गई है इनके द्वारा। अब बात ही आती है कि करुणा है क्या, तो करुणा जरूरी friends, civil services association reach to support in natural disaster. ये जैसे कि इसके फुल फॉर्म में ही है कि नेचुरल डिजास्टर में सपोर्ट करने के लिए जितने भी सिविल सर्विसेज के लोग हैं वो तुरंत पहुँचें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय वायुसेना ने ऑपरेशन संजीवनी के तहत किस देश को लोपिनवीर और रिटनवीर और इन्फ्लुएंजा के टीके तथा नेबुलाइजर कैथेटर तथा यूरिन बैग सहित 6.2 मिलियन टन आवश्यक दवाएं मुहैया कराई है? तो जो कि जो ये ऑपरेशन संजीवनी भारतीय नौसेना की द्वारा मतलब शुरू की गई, सॉरी फ्रेंड, भारतीय वायुसेना के द्वारा शुरू की गई थी। तो इसके तहत मालदीव को लुपिनियर और रिटनवीर इन्फ्लुएंजा के टीके तथा मतलब यूरिन बैग सहित 6.2 मिलियन टन आवश्यक दवाएं मुहैया कराई गई है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर हम बात करें ए आई ए एफ यानी इंडियन एयर फोर्सेस की बात करें तो इसकी स्थापना 8 अक्टूबर 1932 में की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रेजेंट टाइम में इसके चीफ जो है कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया जी हैं। वाइस चीफ की बात करें तो हरजीत सिंह अरोड़ा जी हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पेटा इंडिया ने किसे हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया है? तो हीरो टू एनिमल्स अवार्ड के लिए पेटा इंडिया ने ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी को सम्मानित किया है। Option B is correct answer. अब बात यह आती है कि मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी को इस अवार्ड से क्यों सम्मानित किया गया है? क्योंकि उन्होंने नोवेल कोरोना वायरस महामारी के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान ओडिशा में सामुदायिक पशुओं को खाना खिलाने के लिए राशि आवंटित करने के लिए people for the ethical treatment of animals यानी कि पीटा, क्या पेटा द्वारा सम्मानित किया गया। फ्रेंड्स अगर बात करें जनरली जो नवीन पटनायक जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ओडिशा के, इन्होंने पशुओं की भुखमरी की समस्या को देखते हुए राहत कोष से चौवन लाख रुपए मंजूर किए, इसलिए इनको ये अवार्ड दिया गया। अब बात आती है पेटा की, तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस कर लेते हैं। इसकी स्थापना 22 मार्च 1980 में की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? नॉरफॉक में है। कहाँ है फ्रेंड्स? नॉरफॉक में है, जो कि वर्जीनिया संयुक्त राज्य अमेरिका में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। माधवी पुरी बुच को सेबी में पूर्णकालिक सदस्य के रूप में उनके कार्यकाल को कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इनके कार्यकाल को छः माह के लिए बढ़ा दिया गया है। कितने दिनों के लिए फ्रेंड्स? छः माह के लिए। Option B is correct answer. Friends generally जो ये माधवी पुरी बुच जी हैं, ये सेबी की पूर्णकालिक सदस्य बनने वाली पहली महिला और सेबी में बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल होने वाली निजी क्षेत्र की पहली महिला हैं। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स सेबी से रिलेटेड। जनरली सेबी की फुल फॉर्म ही एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो सेबी की फुल फॉर्म क्या होती है friends? The securities exchange board of India. इसकी स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है और प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष अजय त्यागी जी हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स जोन में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और एक लाइक ज़रूर करें। यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर दें ताकि Daily Current Affairs की वीडियो आपको समय के अनुसार मिल जाया करे। और फ्रेंड्स, सभी पीडीएफ को एक साथ डाउनलोड करने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।